नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Astrologicalguruji में और हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं और साथ में ही बेल आइकन को दबाएं जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बेशर्म होकर करे यह तीन काम, बन जाएंगे अमीर। कौन से यह तीन काम, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों प्लीज आप सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। तो प्लीज इस वीडियो को टक से लाइक कर दें, लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सफलता पाने के कई सारे रास्ते होते हैं, बस आपको पता करना होता है कि आपके कौन सा रास्ता बना है। किसी को कम मेहनत से भी सफलता मिल जाती है तो किसी को एड़ी से लेकर चोटी तक का जोड़ लगाना पड़ता है। भगवान ने सभी की किस्मत में कुछ अलग-अलग लिखा है और उसे पाने का तरीका भी अलग-अलग है। आज हम आपको आचार्य चाणक्य के द्वारा बताई गई तीन ऐसी बातों के बारे में बताएंगे जिनके मामले में अगर कोई इंसान बेशर्म बन जाता है तो वह अपने जीवन में अवश्य ही सफलता हासिल करता है। आचार्य चाणक्य की माने तो अगर कोई इंसान इन तीन चीजों को लेकर शर्म करना छोड़ दे तो फिर सफलता खुद उसके पीछे आने लगती है। अगर आप भी सफलता पाने का रास्ता ढूंढ रहे हैं और आप भी अपने जीवन में सफल बनना चाहते हैं तो आचार्य चाणक्य की इन बातों पर आप गौर फरमाइए। तो आइए जानते हैं उनके बारे में। नंबर एक, पैसों के लेन देन के मामले में। देखिए दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं है कि आज के समय में धन ही सब कुछ है। पैसों से सब कुछ खरीदा जा सकता है और सब कुछ पाया भी जा सकता है। अगर आपके पास धन है तो संसार की सारी ताकतें आपके आगे झुक जाएगी। आचार्य चाणक्य जी का कहना है कि पैसों के लेन देन में कभी भी शर्म नहीं करना चाहिए। अगर हमने किसी को पैसा दिया है तो उसे मांगने में शर्म कैसी। अगर आप पैसों के लेन देन के मामले में किसी भी तरह की झिझक रखते हैं तो यह आपको नुकसान देगा और आपको जीवन में सफल नहीं होने देगा। इसीलिए आपने किसी को पैसा दिया है तो आप उन पैसों को मांगने में बिल्कुल भी शर्म ना करें और पैसों के लेन देन के मामले में आप बिल्कुल भी बेशर्म बन जाएं। नंबर दो, खाना खाने में शर्माना। खाने खाने में इंसान को कभी भी झिझक नहीं करनी चाहिए। हमने अपने ज़रूरत के हिसाब से खाना खा लेना चाहिए। कभी-कभी बाहर होते हैं या फिर किसी घर पर मेहमान बनकर जाम जाते हैं तो खाना खाने में संकोच करते हैं, लेकिन हमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अगर कोई इंसान ऐसा करता है तो उसे इस आदत को छोड़ देना चाहिए। हमें कभी भी खाने में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। जितना खाना हमें परोसा जाता है उतना ही खाएं और हम मांगने में कभी भी संकोच ना करें। और दोस्तों तीन है, शिक्षकों से पूछे हर सवाल का जवाब। आचार्य चाणक्य जी कहते हैं कि हमें विद्या ग्रहण करते समय किसी भी तरह की लज्जा नहीं रखनी चाहिए। अगर आप पढ़ाई करते हैं तो वह निसंकोच अपनी बात या प्रशंसिक शिक्षक से पूछ सकते हैं।
जो भी आपको समझ में नहीं आता है, आपको बेझिझक होकर अपने शिक्षकों से उसका सवाल का जवाब लेना चाहिए। ऐसा करने से ज्ञान में वृद्धि होती है। अगर हम कभी भी ज्ञान ग्रहण कर रहे हो और हमें निसंकोच वह प्रश्न पूछना चाहिए। अगर आप आचार्य चाणक्य के कथन के अनुसार इन तीन बातों को अपने जीवन में उतार लेते हैं तो आपके सारे दुख दूर हो जाएंगे और आप जीवन में सफल बन जाएंगे। इस बात को जान लेने से कि पैसा, भोजन और ज्ञान जीवन के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है। अगर आपके पास इन तीन चीज़ों को लेकर थोड़ी भी शर्म नहीं है तो आप जीवन में अवश्य ही सफल होंगे। अगर आप तीन चीज़ों में शर्म करेंगे तो आप असफल बन सकते हैं। इसीलिए खुद अपनी सफलता के मार्ग को महान रोकिए और इन तीन चीज़ों में बेशर्म बन जाइए, क्योंकि तभी आप सफल बन सकेंगे। आचार्य चाणक्य के अनुसार सफलता की कुंजी है कि आप समय रहते ही इन बातों को जीवन में उतारिए। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। यदि आपको वीडियो चलो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय महाकाल लिखें और हमारे चैनल को subscribe करें। धन्यवाद दोस्तों।